प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल पर। आज हम लोग बच्चों आपकी जो है कार्यपत्रिका 17 के बारे में बात करेंगे, जो मैथमेटिक विषय की है, कक्षा 7 की है और आज की डेट क्या है, 20/9/2021। यहाँ पर बच्चों आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इस कार्यपत्रिका को शुरू करने से पहले आपको एक बात बता दूँ कि लास्ट वीक के जो विनर है उसको जो है बच्चों गिफ्ट आज शाम तक पार्सल कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ जो हमारे इस वीक के विनर का अनाउंसमेंट होगा वो संडे को किया जाएगा, यानी कि इस वीक भी कॉन्टेस्ट ओपन है। अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना। और साथ ही साथ आपको बच्चों एक बात और मैं बता दूं कि इसके पहले के जो वीक के विनर्स रहे हैं जिनको गिफ्ट मिला है उन सभी की वीडियोस पब्लिश की हुई है हमने डिस्क्रिप्शन में जाके आप क्या है उन वीडियोस को देख सकते हो। चलो देखते हैं इसमें क्या दिया गया। इसमें बोला गया है, इसमें बोला गया है बच्चों एक्सपोनेंट एंड पावर। एक्सपोनेंट और पावर के बारे में आज हम लोग क्या करेंगे, जानेंगे। तो बच्चों इसमें क्या दिया गया है, as we know four into four, यानी 4 को जब बच्चों 4 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा क्या बनता है, हमारा 4 की पावर 2 बनता है। इसी तरीके से एंड 4 इंटू 4 इंटू 4, यानी कि जब 4 को 4 से मल्टीप्लाई करें और फिर 4 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे 4 की पावर क्या बन जाता है, 3 बन जाता है। बट अगर हम क्या करें, अगर हम 4 इंटू 4 की पावर 2 इंटू 4 की पावर 3 करते हैं, यानी 4 की पावर 2 को मल्टीप्लाई करवाते हैं 4 की पावर 3 से बच्चों, तब हमारा क्या होगा। तो इसका मतलब क्या है बच्चों, इसका मतलब है 4 इंटू 4 इंटू 4 इंटू 4 और इंटू 4, यानी 4 बार 4, यानी क्या बन गया, 4 की पावर 5 बन गया। तो इसमें क्या लिखा है, base is same in product then exponential power is add. कहने का मतलब बच्चों ये है कि अगर मान लो बेस ए है और यहाँ भी क्या है, ए है, पावर में एम लगा है यानी कोई नंबर है और पावर में एन लगा है कोई नंबर है, तब उस समय बेटा इनकी जो पावर्स होंगी हम बेस सेम रखेंगे, वही ए लेंगे, बट पावर को हम क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे, यानी एम प्लस एन कर देंगे और बन जाएगा हमारा क्या, एक फॉर्मूला। तो क्या होगा बेटा, 2 प्लस 3 कर कर 5 आ जाएगा। तो मतलब क्या है, अगर हम कहें कि 10 की पावर 11 इक्वल टू क्या 100 की पावर 11 होगा, तो गलत, कभी भी ऐसा नहीं होता है। ठीक है, 10 की पावर मान लो आपको 11 दिया गया है और हम यहाँ लिखा है 10 इंटू 11, ठीक है, 10 की पावर 11, तो आप कभी भी इसको ये नहीं लिखोगे 10 की 100 की पावर 11, गलत हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा बेटा, इसका मतलब ये होता है कि बेस हमेशा रखो सेम, यानी बेस को लिखा और इसकी पावर में 1 है और इसकी पावर में 11 है, तो इसका मतलब हो जाएगा दोनों को ऐड करके 11 प्लस 1 12। इसी तरीके से जब दो बेस को क्या है हम प्लस कर रहे हो तो इसकी पावर को कभी भी हम क्या है प्लस नहीं कर सकते हैं। ठीक है, I think why for any non integer वर भी ए, ठीक है, हमने मान लिया कोई एक नॉन इंटीजर है a, where n and m is a whole number, जहाँ पर एम और एन क्या है, होल नंबर है। तो कहने का मतलब ये है कि ए की पावर एम हो इंटू ए की पावर अगर एन हो तो दोनों के बेस क्या हैं, सेम है, तो हम एक बार बेस लिख देते हैं और पावर में m प्लस एन कर देते हैं। और ये कॉन्सेप्ट खाली तभी यूज़ होता है जब मल्टीप्लिकेशन में दिया जाता है, ठीक है। चलो देखते हैं अगला क्या दिया गया। अगला देखो बच्चों क्या दिया गया, what happen when the base is same with division. जब यही चीज़ अगर बेस सेम हो, डिवीज़न हो रहा हो, तब क्या होगा। तो याद रखना बेटा, जब भी डिवाइड होता है तो हम पावर हमेशा क्या कर देते हैं, पावर में माइनस करते हैं। क्या करते हैं, माइनस करते हैं। तो यहाँ देखो क्या है, डिवाइड में दिया गया थ्री की पावर फोर डिवाइडेड थ्री की पावर टू। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि four minus two equal to three की पावर टू, इसे हम ये लिख सकते हैं। तो हेंस यहाँ पर एक बात समझ में आई कि एक नॉन इंटीजर ए है जहाँ पर पावर एम हो, ठीक है, और एन हो, तो वहाँ पर अगर एम क्या है, एन से बड़ा है, तो हम क्या करते हैं, ये काम करते हैं। यानी कहने का मतलब है ए की पावर मान लो क्या दिया गया बच्चों, एम दिया गया है और ए की पावर एन दिया गया है, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, ए की पावर में से एम को, एम में से एन को माइनस कर देंगे, ठीक है। डिवाइड में जब भी होगा तो ये काम करेंगे, जहाँ पर एम क्या होगा, ग्रेटर होगा किससे, एन से। चलो बच्चों इसके बाद क्या दिया गया, देखो इसके बाद दिया गया है, ठीक है, देखो क्या दिया गया है, कंसीडर टू की पावर थ्री की होल पावर टू दी गई है। तो इसका मतलब क्या है बच्चों, इसका मतलब ये है कि टू की पावर थ्री को क्या कर दो, टू की पावर थ्री को मल्टीप्लाई कर दो किससे, टू की पावर टू से, ठीक है। टू की पावर थ्री को मल्टीप्लाई कर दो बच्चों किससे, टू की पावर टू से, बट ये मतलब नहीं होता है, इसका मतलब होता है टू की पावर थ्री से। जैसे हमने क्या है, अभी इसको भूल जाओ, अभी मेरी आप बात सुनो, अगर ए की पावर टू लिखा हो तो क्या होगा, इसका मतलब ए इंटू ए होगा, ठीक। अगर यही काम क्या है, ए की पावर बी पर पावर टू लग जाए तो इसका मतलब क्या होगा, ए की पावर बी बच्चों इंटू ए की पावर बी हो जाएगा। तो वही काम बेटा यहाँ पर है, वही चीज़ यहाँ पर हो रही है। टू की पावर थ्री की होल पावर क्या दी गई है, टू दी गई है, इसका मतलब होगा टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर अब एक चीज़ इसके बाद हमें समझ में आती है, जब भी टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री होगा यानी मल्टीप्लाई में होगा तो पावर क्या होती है बेटा, ऐड होती है, तो थ्री प्लस थ्री कितना हो जाएगा, थ्री प्लस थ्री हो जाएगा बेटा सिक्स, ठीक है। और इसको हम ये भी तो लिख सकते हैं थ्री इंटू टू, ये भी तो लिख सकते हैं। तो दैट्स मीन्स हमें यहाँ से एक बात समझ में आई कि ए की पावर एम की होल पावर क्या हो जाएगा, एन हो जाए, तो इसको हम क्या लिखेंगे, ए की पावर एम इंटू एन, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर भी क्या है, बेस सेम होगा। अब इन्होंने कहा है थिंक विच इज़ ग्रेटर, कौन बड़ा है, ठीक है। ये चीज़ सोचो कि बड़ा कौन है, कि टू की पावर फाइव की पावर टू इंटू थ्री बड़ा है या फाइव की पावर टू की वोल पावर थ्री, तो बड़ा कौन है बेटा यहाँ पर, बड़ा यहाँ पर हो जाएगा फाइव की पावर टू की वोल पावर थ्री, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा किससे, फाइव की पावर टू इंटू थ्री से, ठीक है। इसे आप नोट डाउन कर लेना। चलो आगे देखते हैं क्या दिया गया है। तो आगे दिया गया है, ठीक है, जब क्या होगा, when base is different exponent is same under the multiplication. जब क्या हो, बेस डिफरेंट हो और एक्सपोनेंट सेम हो, जैसे टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री दे दिया जाए, तो यहाँ पर क्या करोगे, two into two into two, three into three into three एक ब्रैकेट में करके, फिर इसके बाद क्या होगा बेटा, यहाँ पर इनके बन जाएंगे जोड़े, two into three, two into three, two into three. फिर क्या होगा बेटा, यहाँ पर टू इंटू थ्री का क्या हो जाएगा सिक्स, टू इंटू थ्री का आ जाएगा सिक्स, और सिक्स सिक्स यानी सिक्स की पावर थ्री बन जाएगा। तो six is a product of base two and three. Six क्या है, प्रोडक्ट है किसका, बेस टू इंटू थ्री का। तो हमको यहाँ से एक बात समझ में आई कि जब भी कोई नॉन इंटीजर दिया जाएगा ए और बी, और where m is a whole number, जहाँ पर एम क्या हो, वोल नंबर हो, तब क्या होगा, यानी ए की पावर मान लो एम दे दी गई इंटू बी की पावर दे दी गई एम, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे ए इंटू बी। इसका मतलब क्या हो जाएगा बेटा, ए इंटू बी की पावर एम हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए इंटू बी की पावर एम हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाता हूँ। देखो टू की पावर थ्री दे दी गई इंटू थ्री की पावर थ्री दे दी गई, तो पावर क्या है, सेम है, ऊपर थ्री लगा हुआ है, ठीक है। ऊपर क्या लगा है बेटा, थ्री लगा है, ठीक है। जब ऊपर थ्री लगा है तो क्या हो जाएगा, टू इंटू थ्री की पावर थ्री हो जाएगा, और इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स की पावर थ्री। इसी तरीके से बेटा अगर क्या होगा, पावर सेम होगी और बेस डिफरेंट होगा, तो यहाँ भी वही काम करेंगे, जैसे टू की पावर फोर डिवाइडेड थ्री की पावर फोर लिखा हो, तब क्या करोगे बेटा, तो यहाँ पर टू अपॉन थ्री की पावर क्या हो जाएगा, टू अपॉन थ्री की पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब है ए अपॉन बी, ए की पावर एम अपॉन बी की पावर एम दिया जाए तो इसका मतलब होता है ए बी की वोल पावर एम हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो बेटा क्या दिया गया है इसमें, आगे देखो दिया गया है कि एनी नंबर, ठीक है, except zero, rise of power exponent is zero equal to one, यानी कोई भी नंबर हो जिसके ऊपर ज़ीरो लगाओ वो वन के बराबर होता है। जैसे फोर पे क्या हो जाए, ज़ीरो लग जाए तो किसके इक्वल हो जाएगा बेटा, ये ये इक्वल हो जाएगा वन के। चलो आगे देखते हैं क्या दिया गया। आगे बोला गया लेट प्रैक्टिस, अब प्रैक्टिस करना है और सिंप्लीफाई करना है, ठीक। Simplify and express each of the following of exponent फॉर्म। इनको कैसे लिखना है, एक्सपोनेंट फॉर्म में लिखना है। देखो इस वाले का पहला सॉल्यूशन आपको दे दिया गया, ठीक है, एक सॉल्यूशन आपको दिया गया। मैं एक एक कर कर आपको यहीं पर समझाते हुए चलता हूँ। जैसे यहाँ पर देखो टू की पावर फाइव और टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई में दी गई थी, तो हम मैंने अभी आपको बताया ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन दी जाए तो इसका मतलब क्या होता है, ए की पावर एम प्लस एन होता है। उसी फॉर्मूले का यहाँ पर यूज़ करा गया। तो यहाँ देखो टू की पावर फाइव और टू की पावर थ्री को क्या करा, टू बेस में लिखा और five plus three is equal to eight कर दिया। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पी की पावर थ्री, ठीक है, यहाँ क्या हो जाएगा बेटा, पी की power three plus two is equal to क्या बन जाएगा बेटा, पी की पावर फाइव। इसके बाद नीचे देखो बेटा, माइनस हंड्रेड की फोर की पावर हंड्रेड और इंटू माइनस फोर की पावर ट्वेंटी, तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस फोर की power hundred plus twenty is equal to क्या होगा बेटा, यहाँ पर इज इक्वल टू हो जाएगा हंड्रेड की पावर, ठीक है, हंड्रेड की पावर वन ट्वेंटी। ठीक, अगर ना समझ में आया हो देखो मैं फिर से अभी लिखता हूँ इसको, अब समझ में आ जाएगा। देखो पहला वाला आपको मैंने करवा दिया, इसमें क्या करवाया, थ्री की पावर टू प्लस पी की पावर टू प्लस फाइव यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। और दूसरे वाले को देखो कैसे लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे माइनस फोर की पावर हंड्रेड है ना, और इंटू में माइनस फोर की पावर ट्वेंटी। अच्छा बेस दोनों का क्या है, सेम है, माइनस फोर ही रखेंगे। हंड्रेड प्लस क्या कर देंगे बेटा, ट्वेंटी कर देंगे, और जैसे ही हंड्रेड प्लस ट्वेंटी करेंगे तो माइनस फोर की पावर क्या हो जाएगा बेटा, फोर की पावर वन ट्वेंटी हो जाएगा। चलो अगला देखते हैं बेटा क्या दिया गया। अगला दिया गया डिवाइड में, यानी टू की पावर फाइव डिवाइडेड टू की पावर थ्री। तो मैंने अभी आपको बताया जब भी ए की पावर एम हो डिवाइड ए की पावर क्या हो, एन हो, तो हमेशा क्या आता है, ए की पावर एम माइनस एन आता है। तो वही काम बेटा यहाँ पर करा गया, टू की पावर फाइव माइनस थ्री करा गया इक्वल टू टू की पावर टू आ गया। जैसे ही इसका सॉल्यूशन आप करोगे, देखो ट्वेंटी की पावर क्या है, फिफ्टीन है, तो लिखोगे फिफ्टीन माइनस थर्टीन पावर में, और इक्वल टू आंसर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी की पावर टू। सेकंड वाले में क्या हो जाएगा, सेवन की पावर थर्टीन माइनस टेन हो जाएगा, ठीक है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, सेवन की पावर थ्री। ठीक, इसका सॉल्यूशन भी आप नोट डाउन कर लेना। चलो अगला देखते हैं क्या दिया गया बेटा। अगला दिया गया है, देखो यहाँ पर दिया गया है फाइव की पावर टू की वोल पावर फोर दिया गया था। तो अभी मैंने आपको बताया ए की पावर एम हो कि वोल पावर क्या हो, एन हो, तो हमेशा क्या करते हैं, ए की पावर एम इंटू एन लिख देते हैं। तो वही काम यहाँ पर करा गया, फोर इंटू टू एट कर दिया गया, ठीक है। यहाँ पर सिक्स की पावर कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी हो जाएगी, और यहाँ पर सेवन की पावर कितनी हो जाएगी बेटा, हंड्रेड हो जाएगी, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं क्या है हमारा। यहाँ पर आपको दिखेगा कि बेस डिफरेंट है, पावर सेम है। मैंने अभी आपको सिखाया है, जब भी ऐसा होता है कि ए की पावर क्या हो, मान लो एम हो और इंटू बी की पावर क्या हो, एम हो, तो ये क्या हो जाएगा, ए इंटू बी की पावर एम हो जाएगा। तो वही काम यहाँ पर करा गया, ठीक है।
टू की पावर थ्री है, टू की पावर फोर है, पावर सेम है बेटा, तो टू इंटू फोर कर कर एट की पावर थ्री कर दिया। ऐसा ही यहाँ पर क्या हुआ बेटा, यहाँ पर हो जाएगा ए इंटू टी की पावर टू is equal to क्या आ जाएगा, is equal to आ जाएगा ए टी की वोल पावर टू। ठीक है बेटा, तो इसे आप क्या करोगे, नोट डाउन करोगे। इसके बाद नेक्स्ट वाला यहाँ पर देखो क्या है, नेक्स्ट वाला है माइनस टू की पावर फोर इंटू माइनस थ्री की पावर फोर हो क्या जाएगा बेटा यहाँ पर माइनस टू इंटू माइनस का थ्री की पावर फोर और आंसर कितना आ जाएगा यहाँ से सिक्स की पावर फोर। ठीक है, इसे आप नोट डाउन कर लेना बेटा। ठीक है, अगला चलते हैं, देखते हैं क्या दिया गया है। यहाँ पर देखो दिया गया है फोर की पावर फाइव माइनस थ्री की power five divide four by three की पावर फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या है बेटा, यहाँ पर भी वही काम करोगे आप, यहाँ लिखो फाइव अपॉन बी की पावर फाइव, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ठीक है, नीचे वाले में इसका क्या हो जाएगा सॉल्यूशन, तो इसका सॉल्यूशन लिखना फाइव अपॉन माइनस टू की पावर सिक्स। ठीक है, तो आपका क्या है बेटा, आपकी ये वाली worksheet होती है यहीं पर समाप्त। आपको बेटा वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। ठीक है, और संडे को हो सकता है आप विनर अनाउंस हो जाओ। धन्यवाद बच्चों।